Alliance, Alliance का hindi मीनिंग होता है एक रूपता, एका, गठबंधन, नाता, मैत्री, संधि, संबंध, संख्य, समझौता, मैत्रीपूर्ण संबंध या वैवाहिक संबंध। दोस्तों Alliance को हम अलग-अलग hindi वर्ड के लिए english सेंटेंसेस में यूज करते हैं। आइए इसके कुछ examples देख लेते हैं कि हम english वर्ड Alliance को english सेंटेंसेस में किस तरीके से यूज कर सकते हैं। और हमारा पहला एग्जाम्पल है, the companies have formed an alliance to market the product. The companies have formed an alliance to the to market the product. मतलब कंपनियों ने उत्पादन के विपणन के लिए एक गठबंधन बनाया है। चलिए दोस्तों हम Alliance का एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। The two parties entered into a defensive alliance with each other to win the election. The two parties enter into a defensive alliance with each other to win the election. मतलब चुनाव जीतने के लिए दोनों दलों ने एक दूसरे के साथ रक्षात्मक गठबंधन में प्रवेश किया। तो दोस्तों इस सेंटेंस में Alliance का मीनिंग हुआ गठबंधन।
दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको अच्छे से समझ आया हो तो आप video को लाइक करें, channel को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए channel पर बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी video की लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। Thank you.